Hello students, last videos में हमने डिस्कस करा था कम्युनिस्ट, कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट थ्योरीज। आज हम डिस्कस करेंगे the great depression. The great depression 1929 to 1945, 1929 to 1945। Great depression क्या था? It started with bank failures and stock market crash in US. Crash in 1929 in US. America के बैंक फेल हो गए थे एक के बाद एक और स्टॉक मार्केट क्रैश हो गए थे। उसके बाद the great depression start हुआ। ग्रेट डिप्रेशन का मतलब है भयानक मंदी, ठीक है। पूरी दुनिया में प्रोडक्शन डाउन हो गया था, इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन डाउन हो गया था, ये पूरी दुनिया में फैल चुका था, ठीक है। तो it spread world wide, spread world wide, पूरी दुनिया में फैल गया, ठीक है, पूरी दुनिया में। क्योंकि यूएस जो था, यूएस ने खासकर जैसे germany को फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जब एंड हुआ था 1914 से 18, जिसमें सेंट्रल फोर्सेस की हार हुई थी, जिसमें germany और उसके जो एलाइज थे ऑस्ट्रिया हंगरी, ये हार गए थे। तो ट्रीटी ऑफ वर्सेलेस 1919 में साइन हुआ था, 1919 treaty of Versailles. Treaty of Versailles एक 1919 में साइन हुआ था, क्योंकि जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था तो जो जीतने वाली कंट्रीज थी, जैसे फ्रांस हो गया, यूके हो गया, यूएस हो गया, और हारने वाली कंट्री हमारा germany हो गया, ठीक है, germany हो गया, ऑस्ट्रिया हंगरी हो गया, ओटोमन एम्पायर भी। तो ये बोला गया जीतने वाली कंट्रीज ने, जो हारा है भाई वॉर उसने स्टार्ट करा है, तो भाई ये जो नुकसान हुआ है भयानक, इसकी वसूली भी उन्हीं से की जाएगी। तो वो जो ट्रीटी ऑफ वर्सेलेस साइन हुई थी वो germany के ऊपर भयानक भारी पड़ी थी, बहुत जबरदस्त भारी पड़ी थी germany के ऊपर। germany के ऊपर कर्जा चढ़ गया था, ठीक है, काफी तगड़ा, ठीक है। और germany के ऊपर ये भी सैंक्शन, बहुत सारी सैंक्शंस भी लगाती थी। germany को ये भी बोला गया था कि 1 लाख से ज्यादा अपनी आर्मी में, 1 लाख से ज्यादा लोग उसकी आर्मी में नहीं रह सकते।
तो 1919 में ट्रीटी ऑफ वर्सेलेस साइन हुई थी, germany को काफी भारी पड़ रही थी, germany की हालत खस्ता थी 1919 के बाद। germany ने अमेरिका से लोन लिया, अमेरिका ने germany को लोन दिया, लेकिन 1929 में जब यूएस के खुद के बैंक क्रैश हो गए और स्टॉक मार्केट क्रैश हुआ, यूएस की economy गड़बड़ हो गई। यूएस ने अपने लोन germany से मांगने स्टार्ट करे और यूएस ने जहां जहां पैसा लगाया था दुनिया में वहां से पैसा वापस मांगना स्टार्ट करा। तो ये ग्रेट डिप्रेशन पूरी दुनिया में फैल गया, पूरी दुनिया में प्रोडक्शन डाउन हो गया, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गया, निराशावाद फैल गया पूरी दुनिया में। अब पूरी दुनिया में इकोनॉमिक एक्टिविटीज डाउन हो गई। Economy एक ऐसा पहिया है जो बड़ा मुश्किल से चल रहा होता है, जो चल रहा होता है लगातार। एक बार ये रुक जाए, economy एक ऐसा पहिया है, उसके बाद इसे दोबारा स्टार्ट करना बहुत मुश्किल होता है। 1929 में ऐसा ही कुछ हो रहा था, economy एक ये जो पहिया था ये रुक गया था, अब इसे दोबारा स्टार्ट करना ये महाभारत था सबके लिए कि कैसे स्टार्ट होगा। तो प्रोडक्शन वगैरह, अनएम्प्लॉयमेंट काफी बढ़ गया था, निराशावाद बढ़ गया था और germany की और हालत खराब हो गई थी। ठीक है, germany की भी हालत खराब हो गई थी और यूएस ने अपने लोन वापस लेना स्टार्ट करा germany से। उस समय germany में हिटलर को मौका मिला राइज करने का। हिटलर ने वहां पर लोगों को भड़काया, लोगों को बोला कि भाई ये जो ट्रीटी ऑफ वर्सेलेस है ये तो सिविलियन गवर्नमेंट ने साइन करी, मिलिट्री ने तो साइन नहीं करी, तो इसका मतलब है कि हम कुछ भी कर सकते हैं, मिलिट्री तो कुछ भी कर सकती है, मिलिट्री में 1 लाख से ज्यादा भर्ती कर सकते हैं। ठीक है, और वो जो हमारी इंसल्ट भी है 1919 में ट्रीटी ऑफ वर्सेलेस, ये हमारे आत्मसम्मान की बात है और germany को मैं ऐसा खड़ा करूंगा कि 1000 साल तक हम पूरी दुनिया में राज करेंगे। हिटलर इस बात से भी इंप्रेस था कि भाई ब्रिटिशर्स ने जैसे 400 साल तक दुनिया में अपनी कॉलोनीज बना के राज किया है, तो हिटलर को लगा, हिटलर ने ये सपने लोगों को दिखाए, हम भी राज करेंगे पूरी दुनिया में और 1000 साल तक राज करेंगे, मैं तुम्हें ऐसा germany बना के दूंगा। और लोगों को बहुत अपीलिंग लगा। ओरेटरी स्किल्स हिटलर की बहुत जबरदस्त थी, बहुत भयंकर थी, जबरदस्त बोलता था, तालियां बजती थी, तो बहुत भीड़ हो जाती थी। 1933 में हिटलर जीत गया। ठीक है, germany की हालत खराब थी, the great depression तो चल ही रहा था उस समय, और हिटलर 1933 में इसी वजह से, the great depression की वजह से ही उसे मौका मिला, क्योंकि निराशावाद फैल गया था दुनिया में और लोगों ने हिटलर को सपोर्ट करा germany में। ठीक है, दूसरी तरफ इटली में बेनिटो मुसोलिनी, germany, इटली और japan, ये तीन अलग अलग। germany में adolf hitler, Benito Mussolini और वहां पर emperor Hirohito. Adolf Hitler Nazi party थी, नाजी पार्टी को बिलोंग करते थे, और ये Benito Mussolini fascist party, fascist party. Hitler जितना तेज तर्रार था, बेनिटो मुसोलिनी उतना ही मूर्ख था, ठीक है। और ये फासिस्ट पार्टी आजकल कई बार हम न्यूज में सुनते हैं कि कांग्रेस वाले नरेंद्र मोदी के ऊपर आरोप लगाते हैं कि फासिस्ट, नरेंद्र मोदी फासिस्ट है। फासिस्ट का मतलब है अपनी चलाना, ठीक है। तो ये फासिस्ट वर्ड वहीं से आया है, इटली से, ठीक है। तो ये फासिस्ट वर्ड वहीं से इटली से आया है। फासिस्ट का मतलब अपनी चलाना, किसी की ना सुनना, बस मैं ही हूं जो हूं, ठीक है। तो ये फासिस्ट वर्ड वहीं से आया, बेनिटो मुसोलिनी को बिलोंग करता है फासिस्ट वर्ड, ठीक है। ये तीनों का अपना अलग अलग सपना था कि एम्परर बिल्डिंग करना, अपना साम्राज्य फैलाना, क्योंकि जो ग्रेट डिप्रेशन था इसने इन तीनों के दिमाग में यह बात डाली कि भाई ग्रेट डिप्रेशन काफी मुश्किल है, मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है सभी को, तो अगर हम अपना साम्राज्य फैला लें तो ऐसी मुसीबत आने वाले टाइम में कभी आएगी ही नहीं। हिटलर का अपना अलग सपना था, बेनिटो मुसोलिनी का अपना अलग सपना था, japan के एम्परर हिरोहितो का अपना अलग चल रहा था हिसाब किताब। अब japan के पास क्योंकि लैंड जमीन कम है, तो japan के एम्परर हिरोहितो हमेशा ये सोचते थे कि china के पास बड़ी जमीन है, थोड़ी जमीन हम भी हथिया लें इनसे। उनका सपना ये रहता था कि china इतनी जमीन का करेगा क्या, तो वो उन्होंने china के ऊपर अटैक भी करा था उस टाइम पर, china के ऊपर अटैक भी करा था। china में अपना सिविल वॉर चल रहा, खुद ही वो आपस में लड़ रहे थे, तो china हार भी गया था और एक बड़ा मंचूरियन रीजन china का japan ने कब्जा भी कर लिया था। और japan लड़ाई में बहुत जबरदस्त थे, इंडस्ट्रीज वहां पर थी japan में, मॉडर्न वेपन भी थे उनके पास japan के पास, और उन्होंने चाइनीज को ऐसा पीटा था वहां पर कि जिंदा गाड़ देना, हाथ काट देना, गला काट देना। हारने के बावजूद उन्होंने सरेंडर करा, उसके बावजूद भी जापानीज ने बहुत बुरी तरीके से पीटा चाइनीज को। चाइनीज को आज भी इस चीज का बुरा लगता है। तो अगर हम हिस्ट्री को देखें तो आज के china के बिहेवियर को समझ सकते हैं कि china जैसे East China Sea, South China Sea, वहां पर एक एक्सपेंशनिज्म वाली फीलिंग, मतलब समुद्र के ऊपर भी अपना वो आधिपत्य जमाता है। तो असल में वो क्या कर रहा है, वो japan को नीचा दिखाना चाहता है, japan को कष्ट देना चाहता है china.
क्योंकि उसे आज भी याद है कि जापानीज ने जो पीटा है उन्हें, और china कभी बदला तो ले नहीं पाया उस चीज का जापानीज से, तो वो china को आज भी याद है, ठीक है। तो china के बिहेवियर को हम हिस्ट्री से समझ सकते हैं कि इसीलिए china और japan के रिलेशंस खराब है, हिस्ट्री से समझ सकते हैं, ठीक है। तो japan के एम्परर ने अटैक करा china में, और काफी मंचूरियन वाला जो हिस्सा था वो अपने कब्जे में ले लिया। हिटलर तेज दिमाग था, उसने बेनिटो मुसोलिनी को पटाया, ठीक है, और साथ ले लिया उसका कि भाई ऐसा करेंगे अपना साम्राज्य यूरोप में फैलाएंगे। और उधर से russia के स्टालिन के साथ भी ट्रीटी साइन कर ली। जोसेफ स्टालिन russia में था उस समय, russia एक कम्युनिस्ट कंट्री था। जोसेफ स्टालिन को बोला तुम मुझे खाना देना और मैं तुम्हें हथियार दूंगा। जोसेफ स्टालिन मान गया। और जोसेफ स्टालिन के साथ एक ट्रीटी और साइन करी थी कि भाई ऐसा है कि मैं पोलैंड के ऊपर अटैक करूंगा, पोलैंड के ऊपर, तो आधा पोलैंड मैं तुम्हें दे दूंगा। russia मान गया, russia खुश कि आधा पोलैंड फ्री फंड में मिल जाएगा, खाना ही तो देना है उन्हें, और वो हथियार भी देंगे, आधा पोलैंड भी दे देंगे। तो क्योंकि हिटलर ने यह देखा था फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, जब अटैक किया था उन्होंने सर्बिया के ऊपर, ठीक है, ऑस्ट्रिया हंगरी ने सर्बिया के ऊपर, तो उधर से russia आ गया था उसकी हेल्प के लिए, इसीलिए हिटलर ने पहले russia को ही पटा लिया वॉर से पहले, सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले। लेकिन उसे स्टालिन को ये नहीं पता था कि हिटलर 2 साल के बाद फिर उसी के ऊपर अटैक करने वाला है, उसी का खाना खा के, ठीक है, उसी का अनाज लेके, फूड ग्रेन्स लेके उसी के ऊपर अटैक करने वाला है, क्योंकि हिटलर तेज दिमाग था बड़ा। तो सेकेंड वर्ल्ड वॉर इसी वजह से स्टार्ट हुआ था। सबसे पहले germany ने पोलैंड के ऊपर अटैक करा। ये सारी चीजें केवल हो रही थी great depression की वजह से। इसी वजह से एक एक्सपेंशन, एक इनके तीनों के मन में आया एक्सपेंशन करना, अपना साम्राज्य फैलाना है, और इसी वजह से हिटलर को मौका मिला germany में राइज करने का 1933 में। 1933 में हिटलर germany के पावर में आया था और उसने कॉन्स्टिट्यूशन जाते साथ जैसे पावर में आया, चांसलर को हटाया, कॉन्स्टिट्यूशन साइड फेंका, पार्लियामेंट को आग लगा दी। उसने बोला अब मैं ही हूं संविधान देश का, जो मैं बोलूंगा वही होगा, ठीक है। सारी पावर हिटलर ने अपने हाथ में ले ली थी germany में, ठीक है। तो ये सब great depression का ही असर था। और Treaty of Versailles जिसने germany को के अंत को फील करवा दिया था कि भाई इसकी हालत तो खराब ही रहेगी आगे, ठीक है।
1945 तक हिटलर रहा। 1945 में हिटलर ने सुसाइड करा, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जब एंड होने वाला था उससे जस्ट पहले सुसाइड करा, अपने आप को गोली मार दी 1945 में। वैसे अगर हिटलर को देखें तो वर्ल्ड वॉर जब पोलैंड के ऊपर अटैक करा, फ्रांस के ऊपर भी हिटलर ने अटैक करा और काफी यूरोप का बड़ा हिस्सा हिटलर के कब्जे में आ चुका था। और सेकेंड वर्ल्ड वॉर 1939 में, 1939 से 45 वर्ल्ड वॉर सेकेंड, इन तीनों को बोला गया था एक्सिस पावर और बाकी जो कंट्रीज है उनको बोला गया एलाइज। एलाइज मतलब US, UK, France, China, Russia, ये एलाइज थे, ठीक है। तो वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हुआ, ठीक है। यूरोप के बड़े हिस्से पे हिटलर ने कब्जा करा और पहले तो russia की हेल्प ली, फिर russia के ऊपर ही अटैक कर दिया। लेकिन हिटलर की कुछ गलतियां ये रही कि russia काफी बड़ा है, वो russia पे अटैक करने के लिए निकला, russia काफी बड़ा है, उसकी आर्मी की हालत खराब हुई और एक बार जो रशियन फोर्सेस ने पीछे ढकेलना स्टार्ट करा हिटलर की germany की फोर्सेस को, तो पीछे ही लगातार चली गई। और उधर से फ्रांस और यूरोप, ये फ्रांस और यूके ने भी नीचे की तरफ से, बेली बोलते हैं ना, नीचे की तरफ से पहले तो अफ्रीका और फिर इटली की तरफ से अटैक करा। और यूएस भी 1941 में वॉर में कूद गया था। यूएस उससे पहले सेकेंड वर्ल्ड वॉर में कहीं नहीं था 1921 से पहले, बस japan ने क्योंकि 1941 में पर्ल हार्बर अटैक करा था, 1941 में पर्ल हार्बर, जहां पर यूएस का एक जंगी बेड़ा था बड़ा अमेरिका का। अमेरिका वॉर में कहीं नहीं था, न्यूट्रल था। अमेरिका केवल हथियार वगैरह प्रोवाइड कर रहा था यूएस और ये यूके को और फ्रांस को। यूके और फ्रांस ने कई बार अमेरिका को बुलाया वॉर में, लेकिन अमेरिका वॉर में नहीं कूदा। वह हथियार प्रोवाइड जरूर कर रहा था, लेकिन अमेरिका का जो जंगी बेड़ा था पर्ल हार्बर में, japan के एम्परर हिरोहितो ने बोला कि भाई ये जो जंगी बेड़ा है ये हमें ही नुकसान पहुंचाने वाला आने वाले टाइम में। तो उन्होंने एक शिप भेजा पर्ल हार्बर में 1941, 3000 मील दूर, वहां पर शिप भेजा और पर्ल हार्बर को 2-3 घंटे में ही पूरा खत्म कर डाला। और अमेरिका केवल देखता रह गया मुंह खोल के कि ये क्या हो गया, कुछ नहीं कर पाया और japan की फोर्सेस वापस भी निकल गई रास्ते में। तो 1941 के बाद japan ने जबरदस्ती अमेरिका को सेकेंड वर्ल्ड वॉर में घसीटा।
उसके बाद अमेरिका वर्ल्ड वॉर में आया और एक्सिस पावर 1945 में, क्योंकि बाद में हिटलर चारों तरफ से घिर चुका था, उस तरफ से यूएस, यूके, फ्रांस आ चुका था, इधर से रशियन फोर्सेस ने कब्जा कर लिया था, रशियन फोर्सेस आगे बढ़ गई थी, हिटलर चारों तरफ से घिर गया था। 1945 में हिटलर ने अपने आप को गोली मार दी। और उसके बाद 1945 के बाद japan को अमेरिका ने वार्निंग दी कि सरेंडर कर दो, ठीक है, तो लेकिन japan ने सरेंडर नहीं करा। टाइम दिया था नवंबर दिसंबर तक, सर्दियों तक, अमेरिका ने कि japan को बोला था सर्दियों तक आप सरेंडर कर लो। और उस समय अमेरिका का टेस्ट भी चल रहा था न्यूक्लियर बॉम्ब का, वो सक्सेसफुल रहा। तो अमेरिका को लगा कि जब हमारा न्यूक्लियर बॉम्ब ही सक्सेसफुल रहा तो उन्होंने अगस्त में ही वार्निंग दे दी कि कल ही सरेंडर करो, लेकिन japan ने सरेंडर नहीं करा। तो उसके बाद 3 अगस्त, 6 अगस्त और 9 अगस्त को हिरोशिमा नागासाकी में एटम बॉम्ब अमेरिका ने गिराया japan के ऊपर, और उसके बाद japan के एम्परर ने बोला we surrender, और वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ। तो ये सारी की सारी चीजें जो हुई हैं स्टार्ट हुई हैं ग्रेट डिप्रेशन से। ग्रेट डिप्रेशन की वजह से, ग्रेट डिप्रेशन की वजह से ही हिटलर को राइज करने का मौका मिला, हिटलर को राइज करने का मौका मिला, rise of Hitler, rise of Hitler, ठीक है। या बाकी कंट्रीज में ग्रेट डिप्रेशन की वजह से rise of totalitarian power, totalitarian power का मतलब ऑथोरिटेटिव, उन्हीं के हिसाब से सारी चीजें चलेंगी, ये मौका मिलता है rise of totalitarian power great depression की वजह से ही। और एम्परर बिल्डिंग, बाकी एम्पायर बिल्डिंग, एम्पायर बिल्डिंग भी भाई germany japan, germany japan और इटली ने एम्पायर बिल्डिंग की सोची, तो वो ग्रेट डिप्रेशन की वजह से ही सोची एम्पायर बिल्डिंग की 1921 में। तो मंदी के दौर में राइज ऑफ हिटलर इसी वजह से हुआ था, और 1919 ट्रीटी ऑफ वर्सेलेस उसको मुद्दा बनाया था हिटलर ने। लोगों ओरेटरी स्किल्स काफी अच्छी थी, लोगों को समझाने में कामयाब रहा हिटलर। टोटलिटेरियन पावर को मौका मिलता है ऐसे टाइम पर, जैसे हम बोल सकते हैं कि अपनी मनमानी करें ऐसे टाइम पे कोई भी, और पब्लिक कुछ नहीं बोलती, पब्लिक सपोर्ट करती है, क्योंकि मुश्किल टाइम है, परेशानियां ही परेशानियां हैं, प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम है हर जगह। तो जो लीडर होता है उसको सब सपोर्ट करते हैं ऐसे टाइम पे, ठीक है। डाइवर्जनरी पॉलिटिक्स, Diversionary politics का मतलब देश गलत डायरेक्शन में भी जा सकता है ऐसे टाइम पे। ग्रेट डिप्रेशन की वजह से ऐसा हुआ, कई कंट्रीज गलत डायरेक्शन में चली गई क्योंकि पेसिमिज्म था, निराशावाद था हर तरफ। और economy हमेशा ध्यान रखना, economy चलती है कॉन्फिडेंस से। जब तक लोगों को भरोसा नहीं है, लोग इन्वेस्टमेंट भी नहीं करेंगे, लोग कोई बिजनेस स्टार्ट नहीं करेंगे, सेविंग्स भी नहीं होंगी, सिस्टम के ऊपर भरोसा, ठीक है। तो मोदी जी अगर हम देखें, उनकी पूरी economy है भरोसे के ऊपर। वो लोगों में भरोसा पैदा करने की कोशिश करते हैं हमेशा। अपने भाषण में अगर देखना तुम, हमेशा अपनी स्पीच में बात करेंगे, 125 करोड़ लोग कर सकते हैं, करेंगे, हम राइज करेंगे, हमेशा वो यही बात करते हैं। जबकि वो जानते हैं रियलिटी में प्रॉब्लम्स बहुत सारी हैं, बहुत मुश्किलें हो रही हैं, लेकिन वो लोगों में हमेशा भरोसा पैदा करते हैं, क्योंकि जहां निराशावाद होगा, गलत ताकतों को मौका मिलेगा इंडिया में राइज करने का, वो लोगों को गुमराह करेंगे, डाइवर्जनरी पॉलिटिक्स होगी, तो पॉलिटिक्स अलग अलग गलत डायरेक्शन में जा सकती है इंडिया की, तो इसीलिए वो भरोसा पैदा करने की कोशिश करते हैं। तो economy हमेशा कॉन्फिडेंस से चलती है, भरोसे से चलती है, और पूरी दुनिया में भी ये भरोसा पैदा करने की कोशिश करते हैं मोदी जी कि इंडिया ग्रो कर रहा है और ग्रो करने वाला है, ताकि इन्वेस्टमेंट हो, क्योंकि कंट्री ही भरोसे से चलती है, ठीक है। तो आज इतना ही डिस्कस करते हैं, फिर नेक्स्ट क्लास में कुछ नया डिस्कस करेंगे, ठीक है, इससे आगे कंटिन्यू करेंगे। Thank you, thank you students.